तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं स्वस्तिक जोशी। तो आपको भी आना है Mini Kashmir, तो आ जाओ junaraj Eco forest पे। यार देखो आप खाली एंट्रेंस देखो कितनी ज्यादा मस्त है, और होटल तो देखो वाव। और एक होटल के अंदर एक रूम के अंदर वो भी डबल डबल बेड मिलते हैं। और ये हट तो देखो, रात को इधर बैठने में जो मजा आता है और दोस्तों के साथ बातें करो, आ हा हा, सोच के ही मन में एकदम मजा आ गया। और वहां पे जो अच्छी ठंडी ठंडी एक नंबर नेचुरल हवा थी ना, आ मजा ही आ गया यार, मतलब सोच के ही वाह, दिल गार्डन गार्डन हो गया। ओ my God, आप देख सकते हो पूरा व्यू है वाह। और इस साइड आपको गार्डन भी मिलता है, और आपको गार्डन में भी अगर खाने बैठना है नीचे तो भी इतना ज़्यादा मज़ा आता है। और सुबह सुबह का जो मज़ा आता है ना गार्डन में, हम इतने ज़्यादा खेले ना गार्डन में, my God वाह। ओहो यार देखो हम हमारी यहाँ पे पूरी टीम बैठी है, वाह यार। सुबह सुबह जो गार्डन में बैठने का मज़ा है ना, एक नंबर। देखो हमारी पूरी टीम बैठी है क्योंकि हम अभी जा रहे हैं बोटिंग के लिए। My God देखो अभी सब सुबह सुबह उठे, ओ my God. तो चलो चलते हैं बोटिंग के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो सनसेट देखने जा रहे हैं। ओ my God देखो पहुंच गए हम। तो फ्रेंड्स अभी हम प्रॉपर junaraj पहुंच गए हैं। तो देख सकते हो कितना ज़्यादा मस्त लोकेशन है, आजू बाजू एक नंबर लोकेशन है। पूरा लोकेशन दिखा तो एक नंबर यार, बहुत ज़्यादा मस्त लोकेशन है। तो अभी हम जाएंगे महादेव जी के दर्शन करने, जो 700 साल पुराना मंदिर है। तो अभी उधर जा रहे हैं, तो उधर बोट से जाना पड़ता है। तो चलो, दो एकदम मस्त से ट्री है और उसके बीच में सन, आए हाय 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 हाय, चलो चलते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम बोट लेके निकल गए हैं महादेव जी के दर्शन करने। यार जो सनसेट का व्यू आ रहा है, आ हा हा हा, क्या लोकेशन है यार। वो वो देखो वो रहा महादेव जी का मंदिर। ओ my God wow, जो सनसेट आ रहा है, मैं तो आज पूरा सनसेट देख के ही जाऊंगा यार इधर। वाओ कितना ज्यादा मस्त सनसेट का रिफ्लेक्शन था, ओ my God. और ये देखो कितने सारे बर्ड, वाओ कितना मस्त लग रहा है। ओ my God wow कितना मस्त है। वो ट्री कितना मस्त लग रहा था यार। और वो देखो वो रहा महादेव जी का मंदिर। और देखो यहाँ पे सारे बर्ड्स तो इतने सारे थे ना यार, इतना मस्त लग रहा था। और इतना ये देखो ये है राजा का महल जो आधा पानी के अंदर है, देखो my God वाह कितना ज़्यादा मस्त लोकेशन है यार। ये लोकेशन तो मतलब मेरा फेवरेट लोकेशन यार। और ये देखो पूरा राजा का महल जो पूरा पानी के अंदर है, ओ my God. और अभी हम जा रहे हैं महादेव जी के मंदिर पे। ये देखो ये है राजा का महल, कितना ज़्यादा मस्त लग रहा है। और ये देखो थोड़ी थोड़ी ऊपर वॉल भी है, आप देख सकते हो। ओ my God. तो देखो अभी हम जा रहे हैं वापस से महादेव जी के मंदिर के पास। और महादेव जी का आधा मंदिर वो पानी के अंदर है और आधा ऊपर, ओ my God wow. तो वो करजन डैम के बीचों बीच है। ओ my God कितना मस्त लग रहा है। हर हर महादेव।
तो फ्रेंड्स अभी मैं आपको प्रॉपर जो सारी चीज़ें वो बताता हूँ। ये नीलकंठेश्वर महादेव का मंदिर है और आप देख सकते हो यार कितना ज़्यादा मस्त लग रहा है। और उसी के ठीक बाजू में एक राजा का महल था यार, वो महल अभी हाँ मैं आपको दिखाऊंगा नज़दीक से भी। वाह, और व्यू तो गजब ही है। और ये देखो यार यहाँ पे बर्ड्स कितने सारे हैं। ओ my God, ये ऐसे सारे आपको लोकेशन है ना कभी देखने मिलते हैं। अगर आपका नसीब बहुत अच्छा है तो आपको ऐसे लोकेशन देखने मिलते हैं, बाकी तो my God. और ये जो सन का रिफ्लेक्शन आ रहा है ना, गोल्डन डायमंड ब्रो। तो फ्रेंड्स अभी हम ऑलमोस्ट महादेव जी के मंदिर पे आ गए, आप देख सकते हो। वाह कितना ज्यादा मस्त लग रहा है। ये 700 साल पुराना मंदिर है, माय गॉड 700 साल मतलब। और जो व्यू आ रहा है यार। तो फ्रेंड्स ये जो महादेव का मंदिर है वो सिर्फ शिवरात्रि के दिन हमें महादेव दर्शन देते हैं, तब तो ये कुछ पानी वगैरह नहीं होता है, आपकी गाड़ी तक इधर आ सकती है फोर व्हील। तो अभी तो आप देख रहे हो कि पूरा डूबा हुआ है। ये खाली शिवरात्रि के दिन हमारे भोले महाराज हमें महादेव दर्शन देते हैं, तो हम शिवरात्रि के दिन भी यहाँ पे आएंगे और महादेव के दर्शन करेंगे। और लोकेशन तो मैंने आपको कह ही रहा हूँ एक नंबर है यार। तो फ्रेंड्स आप मेरा रिएक्शन देख सकते हो, मैं कितना ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि ऐसा लोकेशन देखा कौन खुश नहीं होगा यार। और फोटोग्राफी जो आ रही थी माय गॉड एकदम अमेजिंग। और आप सनसेट तो देखो यार, सनसेट एक नंबर आ रहा था, मस्त बीच में जाके आराम से सनसेट देखो, वाह मजा आ गया। और अनिल भाई की बोट में बैठने का तो मजा ही मजा आ रहे थे। वाह यार कितना हमें पूरा चक्कर ऐसे घुमा दिया। बाद में हमने कहा अभी हमें होटल जाना है, तो चलो बाद में चलते हैं होटल। और ये देखो पानी का कितना ज़्यादा मस्त भी आ रहा है, और वो देखो उधर कितना ज़्यादा मस्त माउंटेन है। वाह यार कितना मस्त है। मेरे को ये लोकेशन देख के मैं इतना खुश था कि मैं उधर ही नाचना चालू कर दिया था बोट में। तो मेरे को कहा कि भाई तू गिर जाएगा तो अच्छे से बैठ जा, नहीं तो मैं उधर ही उछल कूद करनी चालू कर दी मैंने। तो यार क्या करते हैं, इतना ज़्यादा मस्त लोकेशन है, तो आपको भी इधर जाना है तो मैं आपको मैप के लिए डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप भी जा सकते हो। तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा मज़ा आया, आप भी इधर आओ तो बोटिंग ज़रूर करना, जो व्यू मिलेगा और जो मज़ा आएगा ना बोटिंग में, आए हाय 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 हाय। तो बस अभी वापस अपनी कार के पास पहुंच गए, तो वापस अभी चलते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम वापस जा रहे हैं होटल पे, और कल सुबह हम वापस से इधर आएंगे और आपको सुबह का व्यू दिखाऊंगा। सब कह रहे सुबह का व्यू मतलब एक नंबर रहता है। तो इसी के साथ इस व्लॉग का इधर ही करता हूँ एंड। तो अगर आपका व्लॉग अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। हर हर महादेव।